Google sheet step by step learning series में आज आप लोगों के सामने बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट रखना चाहूंगा, find and replace फीचर। ये तो बड़ा आसान लगता है, आपने यूज भी बहुत किया है, लेकिन आप लोगों के सामने मैं find and replace regular expression की बात करूंगा। तो वीडियो में लेके चलता हूं आगे और find and replace के बेसिक फीचर और साथ के साथ regular expression के कॉन्सेप्ट को एक्सप्लोर करना चाहूंगा आप लोगों के सामने एग्जांपल के साथ। इनिशिएटिव लिया है, क्या हुआ? ब्रह्मांड। <laughs> Google sheets find and replace feature, जिसमें सबसे पहले बात करेंगे थोड़े से बेसिक और उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट और अहम आप लोगों के सामने रखना चाहूंगा regular expression की बात। तो सबसे पहले मेरे पास ये डेटा सेट अगर है और इसमें मैं फाइंड की बात करूं, कंट्रोल एफ, ये आप एक्सेल में भी ऐसे यूज करते हैं, और यहां पे मान के चलते हैं मैं सैमसंग को सर्च करना चाहता हूं। इसने कई सारे सैमसंग दिखा दिए, लेकिन ये एग्जैक्ट सैमसंग को पिक नहीं कर पाया, क्योंकि इसके लिए अभी केस सेंसिटिव कोई मैटर नहीं करता है, है ना। जबकि सैमसंग हमारा जो है वो कैपिटल लेटर में लिखा हुआ है। अरे बात समझ में, उसके लिए हमें क्या करना होगा, अगर मुझे इस तरीके से किसी को फाइंड करना हो तो मैं यहां पे थ्री डॉट है इस पे चला जाऊंगा। यहां पे आपको find and replace का डायलॉग बॉक्स दिख रहा होगा, जिसमें थोड़े से ज्यादा फीचर दिख रहे होंगे। और अब अगर मैं सैमसंग को सर्च करना चाहता हूं तो सैमसंग को फाइंड किया और एग्जैक्ट मैं यही सैमसंग फाइंड करना चाहता हूं तो मैं यहां पे ऑप्शन है मैच केस, एग्जैक्ट मैच करेगा जैसा लिखा होगा। अगर मैं फाइंड करूं अभी कोई भी नहीं मिलेगा मैच। देखिए there are no entries matching Samsung, क्योंकि कोई भी स्मॉल लेटर में सैमसंग लिखा हुआ नहीं है। साथ के साथ आपको बता देना चाहूंगा अभी ये ऑल सीट की बात कर रहा है, मतलब अगर इसमें 10 या 20 सीट होते तो सारे सीट पे सैमसंग ढूंढता, लेकिन अगर आप इसी सीट की बात करें तो यहां पे आप यूज करेंगे this seat, ये ले सकते हैं। अदरवाइज अगर आप इसे सेलेक्ट कर लें और कंट्रोल एफ से जाएं तो यहां पे थ्री डॉट पे आपको जाके फाइंड करना पड़ेगा, या दूसरा सॉल्यूशन है कंट्रोल एच प्रेस करें आप। कंट्रोल एच प्रेस करते ही आपको find and replace में ये सर्च में अपने आप आ गया यहां पे लिख के स्पेसिफिक रेंज, मतलब आप रेंज पे भी सर्च कर सकते हैं। मैंने सेलेक्ट कर लिया स्पेसिफिक रेंज और मैं अब इसमें से फाइंड करना चाहता हूं कुछ चीजें, जैसे कि मैं इसमें सैमसंग को अब फाइंड करना चाहता हूं, बिल्कुल करेगा। अगर मैं मैच केस की बात कर दूं तो फाइंड कर रखा होगा, देखिए सिर्फ उसी को। साथ के साथ अगर मैच एंटायर सेल कंटेंट की बात करो तो पूरे एक्सेल में जितने भी कंटेंट होंगे उनके ऊपर सर्च करने की कोशिश करेगा। उसके अलावा यहां पे तीसरा ऑप्शन है सर्च यूजिंग regular expression, इसको मैं कुछ देर के लिए होल्ड कर रहा हूं, इसी टॉपिक को एक्सप्लेन करना है मेन, है ना, तो थोड़ी देर के लिए होल्ड। और पहले also search with in formulas, अगर मान के चलते हैं इस डेटा सेट में कहीं फॉर्मूला हो तो आप यहां पे select करें। Also search with in formulas, मेरे एक्सेल में फॉर्मूला लगा हुआ है, देखिए इक्वल टू सी टेन, ये सी टेन की वैल्यू उठा के ला रहा था। तो अब मैं चाहता हूं आपने पास किया सी को और बदल दें बी से, क्या करेगा ये, रिप्लेस अगर कर दूं तो सी टेन में से सी को रिप्लेस करके बी टेन कर दिया, ये रहा। आप किसी स्पेसिफिक फॉर्मूला को भी सर्च कर सकते हैं। अरे बात समझ में? साथ के साथ अगर मैं चाहता हूं इसमें से इसको हटा दिया जाए और अब मैं चाहता हूं इसमें पैरेंथेसिस को यहां से रिमूव करना, पैरेंथेसिस लिया और यहां पे अब हमें इसको करने की जरूरत नहीं है, पैरेंथेसिस को रिमूव कर देना चाहते हैं और विद नल रिप्लेस ऑल, ये हट गया। इधर वाले को भी हटा देना चाहूंगा, ये भी कर दिया आपने रिप्लेस ऑल। और अब पैरेंथेसिस हट जाने के बाद जितने भी स्पेस है, स्पेस को ढूंढ लिया, रिप्लेस विद हाइफन, सब्स्टिट्यूट जैसा काम, रिप्लेस ऑल, ये रहा। कर सकते हैं सारे ये बेसिक वाले काम बहुत इजीली। और अब मैं आपको बहुत ही अहम regular expression से मुखातिब कराना चाहता हूं। ये रहा सर्च यूजिंग regular expression. अगर इसकी बात करो तो मैं यहां पे लेके चलता हूं पहले आपको हेल्प। यहां पे आपको regular expression से रिलेटेड एक डॉक्यूमेंटेशन ओपन होके सामने है और इसमें आपके सामने बहुत सारे कॉमन regular expression है। ये टॉपिक आपको बहुत ही अच्छे से एक्सप्लोर करना है। एक एक एक्सप्रेशन आपको चेक करना है, उस एक्सप्रेशन का काम क्या है, वो पर्पस आपको चेक करना है और अपने काम की प्रोडक्टिविटी को एनहांस करने में इसको बहुत ही अच्छे से आप यूटिलाइज कर सकते हो, जिसमें से एक नमूना आपको मैं भी दिखाना चाहूंगा। और आपको इस एग्जाम्पल के जरिए मैं इस find and replace की ब्यूटी का अंदाजा लगवाना चाहता हूं। देखिए, मान के चलते मेरे पास ये नाम है, अब इधर आ जाते हैं, मेरे पास ये नाम है, मैंने इस डेटा को सिलेक्ट कर लिया, कंट्रोल एच पे चला गया और यहां पे देखिए आपको मिडिल नाम वाले भी कुछ दिख रहे हैं और दो नाम वाले भी दिख रहे हैं, फर्स्ट और लास्ट नेम। मेरी रिक्वायरमेंट यह है कि मुझे सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट और लास्ट नेम वाले नाम चाहिए। जिस भी नाम में मिडिल नेम है वो मिडिल वर्ड जो हमें चाहिए नहीं, मुझे सिर्फ डिस्प्ले कराना है फर्स्ट और लास्ट। ऐसे सिचुएशन में मैं आपको ये regular expression का यहाँ पे कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन करना चाहूंगा। मैं इसमें से चेक कर दिया अब regular expression को और यहां पे अब मैं फाइंड करना चाहता हूं पहले डॉट। ये डॉट का काम क्या होता है बता दूं। यहां पे डॉट का मतलब हुआ एनी कैरेक्टर, जो एक्सेल में क्वेश्चन मार्क है, एनी कैरेक्टर। उसके बाद एक पास करूंगा मैं प्लस का साइन, ये हो गया वन और मोर कैरेक्टर, जो वहां पे हुआ करता है हमारा स्टार, वन और मोर कैरेक्टर। तो आपने पास किया डॉट और उसके साथ प्लस का साइन। अगर मैं इसे फाइंड करूं तो इसमें क्या करेगा, जिस भी नाम में, इसका मतलब क्या हुआ, वन और मोर कैरेक्टर हुआ, तो ये तो सबको ढूंढ देगा। देखिए फाइंड करूं तो ये सबको सर्च कर देगा, वन और मोर कैरेक्टर तो सब में है, ये ढूंढ दिया। अब मैंने क्या किया, देखते रहिए, मैंने पास किया स्पेस, फिर से लगाया डॉट, फिर से लगाया प्लस। इसका मतलब क्या हुआ, अब ये क्या फाइंड करेगा, अब ये फाइंड करेगा वन और more character followed by space और फिर वन और मोर कैरेक्टर। ठीक है, अगर मैं अभी फाइंड करूं, देखिए ये देखिए अभी भी ये सबको सर्च कर रहा है, मुझे ये भी नहीं चाहिए, मुझे तो सिर्फ तीन नाम वाले को सर्च करना है। तो मैंने फिर से क्या किया, स्पेस डॉट प्लस हरिवासन में, और अब क्या करेगा ये वन और more character followed by space, फिर वन और more character followed by space, फिर वन और मोर कैरेक्टर हो गया। तो जिसमें दो स्पेस होगा उसको ढूंढ लेगा ना। अब आप फाइंड पे जाएं, यहां देखिए किसको सर्च कर रहा है ये, विमलेश मोहन पंत, रोबिका करण शर्मा, सिर्फ ये तीन नाम वाले जो जो उसे मिल रहा है, सिर्फ अब ये उसको फाइंड कर रहा है। आ रही बात समझ में? और उसको मैं रिप्लेस करना चाहूंगा किससे, उससे पहले यहां पे एक छोटा सा काम और बचा हुआ है। पैरेंथेसिस स्टार्ट किया आपने, इसको बंद कर दिया। एक काम इधर भी स्टार्ट किया, यहां पे पैरेंथेसिस और फिर बंद किया। हमारी इस बीच वाले डॉटर प्लस से क्या दुश्मनी है? दुश्मनी उसी से है एक्चुअल में। जहां पे आपने पैरेंथेसिस जिसके आगे लगा दिया, इसका मतलब होता है कीप, उसको मैं रखना चाहता हूं। इस वाले को, पहले को मैं रखना चाहता हूं, वन और मोर कैरेक्टर को, फर्स्ट नेम, ये लास्ट नेम मैं उसको रखना चाहता हूं। तो जहां पे पैरेंथेसिस लग गया, इसका मतलब हुआ कीप, मतलब उसको मैं रखना चाहता हूं। ये जो मेरा बीच वाला है इसको मैं नहीं रखना चाहता हूं। ये आपने काम कर दिया, आपको समझ में भी आया होगा इस पैरेंथेसिस का क्या बेनिफिट है। आप उसे रखना चाहते हो, बट मिडिल वाले को आप नहीं रखना चाहते हो, आप सिर्फ फर्स्ट वर्ड और लास्ट वर्ड को रखना चाहते हो। तो ये फाइंड what की कहानी समझ में आ गया। और अब मैं रिप्लेस विद की बात कर रहा हूं। रिप्लेस विद, यहां पे पहला डॉलर वन, ये पहले वाले को, और स्पेस डॉलर टू, ये पोजीशन की बात कर रहा है, वन और टू। तो आपने रिप्लेस विद कर दिया डॉलर वन और डॉलर टू, हो गया काम। और अब आप इसकी ब्यूटी देखिए, रिप्लेस विद कर दिया, रिप्लेस ऑल पे चलते हैं। ये डॉलर का यूज, प्लस का साइन, डॉट, ये सारे आप regular expression में जाके एक बार डिटेल में उसको एक्सप्लोर करेंगे तो बड़े आराम से समझ में आएगा मैं क्या कर रहा हूं। देखिए रिप्लेस विद में जाइए और अब आपके सामने आउटपुट जो होगा वो मिडिल नेम दिख रहा है क्या? नहीं, मतलब ये सारे में से मिडिल नेम गायब है, काम की चीज। उसके अलावा एक और सॉल्यूशन आपके सामने रखता हूं। ये रहा मेरे पास डेटा सेट और मैं यहां पे सेलेक्ट कर लिया इस रेंज को और यहां पे अगेन कंट्रोल एच और यहां पे चलिए फाइंड what में अगेन पैरेंथेसिस स्टार्ट, डॉट लगा दिया, प्लस का साइन लगा दिया, फिर पैरेंथेसिस बंद। मैं क्या करना चाह रहा हूं बताता हूं। मैं इसमें से चाहता हूं जिस भी नाम में, ये देखिए विद पैरेंथेसिस है, चाहे वो सिल्वर है, चाहे वो गोल्ड है, चाहे वो ग्रे है, विद पैरेंथेसिस वाला कंटेंट समेत पैरेंथेसिस समेत रिमूव कर देना चाहता हूं। मतलब पैरेंथेसिस सिल्वर ये गायब हो जाना चाहिए, पैरेंथेसिस गोल्ड ये गायब हो जाना चाहिए। उसके लिए आपने पास किया पैरेंथेसिस डॉट और प्लस, मतलब वन और मोर कैरेक्टर ले लिया, लेकिन आपको एक्सेल में याद हो टिल्ड हम यूज करते थे, स्टार को एग्जैक्टली जब स्टार को ढूंढना होता था तो टिल्ड पास कर देते थे। यहां पे एग्जैक्टली अगर किसी एक्सप्रेशन को ढूंढना होता है, जैसे मुझे यहां पे एग्जैक्ट जहां पे पैरेंथेसिस स्टार्ट हो रहा हो और जहां बंद हो रहा हो उसको अगर एग्जैक्टली पिक करना है, क्योंकि अगर ऐसे लगा दिया इसका मतलब होता है कि पैरेंथेसिस का मतलब क्या होता है, वन और मोर कैरेक्टर सबको रख लेगा ये तो फिर नहीं, मुझे पैरेंथेसिस समेत रिमूव करना है तो इसके आगे मैं ये बैकस्लैश, अब ये एग्जैक्टली पैरेंथेसिस को पिक कर देगा, एक यहां भी लगेगा, इसके भी आगे लगेगा बैकस्लैश, इसका मतलब है एग्जैक्टली लुकिंग फॉर पैरेंथेसिस। इतनी बात समझ आ रही है। और इसको अब आप बात करेंगे रिप्लेस विद, इसको किसके साथ रिप्लेस करना चाहते हो तो रिप्लेस विद नल, कुछ भी नहीं, regular expression यहां पे जरूर चेक। और अब आप जरा रिप्लेस ऑल करके देखिए तो क्या करेगा ये, पैरेंथेसिस समेत इन सारे डेटा को रिप्लेस ऑल गया, डन पे क्लिक, और आपके सामने ये रहा रिजल्ट। और आपने अगर ध्यान दिया हो, काम की प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए ये बहुत अहम था, बिना फॉर्मूला बिना फंक्शन यूज किए आपने कई सारे काम किए। उम्मीद करता हूं आपको इंटरेस्टिंग लगा होगा और आपके काम का भी लगा होगा। ठीक है, तो अपने जिंदगी में एक कदम आगे बढ़ने की कोशिश हमेशा करते रहिए। और आज का वीडियो अब मैं इस एंडिंग नोट के साथ समाप्त करना चाहूंगा। ज्यादा से ज्यादा बुरा क्या होगा मेरे साथ? जो मैंने एक सपना देखा है वो पूरा नहीं होगा, ना हुआ तो क्या हुआ। एक सपने के टूटकर चकनाचूर हो जाने के बाद भी दूसरा सपना मैं देख रहा हूं, उसका मैं हौसला कर रहा हूं, इसी का नाम तो जिंदगी है। Thank you for your love and support to Innozant channel. Thank you.